प्यारे अजीजों, भाइयों, बहनों, जय मसीह की। प्यारे भाई सबको, मैं आपका प्यारा भाई RAJAN HANS, जिसको आप बहुत प्यार करते हैं, प्रार्थना में याद रखते हैं। मैं आशा रखता हूँ कि आप मुझे इसी तरह प्रार्थना में याद रखें और मैं प्रभु का वचन इसी तरह आपको शेयर करता रहूँ और आप वचन की सच्चाई को जानें और इस इस सच्चाई को और भी दुनिया में फैलाएँ। तो प्यारे अजीजों, भाइयों, बहनों, आज मेरा विषय है आराधना में अलगताई। आराधना में अलगताई। हम हम जो आराधना करते हैं उस आराधना में एक अलगताई आना है, क्योंकि बहुत सारे चर्चिस है, बहुत सारी कलीसिया है जिन कलीसियाओं में आराधना में अलगताई नहीं है। तो प्यारे अजीजों, आराधना, आज इस विषय को हम सीखेंगे, आराधना में अलगताई। इजरायलियों को हर जगह बलि चढ़ाने की अनुमति नहीं थी। आप इस बात को जानते होंगे अगर आपने निर्गमन का पुस्तक पढ़ा होगा ध्यान से। इजरायली को, इजरायली, इजरायलियों को हर जगह बलि चढ़ाने की अनुमति नहीं थी। सावधान रहना कि तू अपने होम बलियों को हर एक स्थान पर जो देखने में आए ना चढ़ाना। व्यवस्था विवरण 12 अध्याय उसके 13 वचन में ऐसा लिखा है। तो प्यारे अजीजों, आजकल यीशु मसीह की कलीसिया के पवित्र लोग अलगताई को छोड़कर चंगियाई सभा, मसीह जयंती, मसीह सम्मेलनों आदि हर जगह में घुटना टेकते हैं और आराधना के नाम पर तालियाँ बजाकर अन्य भाषा बोलते हैं। ये बहुत बड़ा पाप है। प्यारे भाइयों, परमेश्वर की कलीसिया के लोगों को वचन के अनुसार अलगताई के उपदेश में खड़े रहना है। इजरायली लोग जब अपने अलगताई के उपदेश को मजबूती से पकड़े रहे तो श्राप देने के लिए आया भविष्यवक्ता उनको श्राप की जगह आशीष दे रहा है। चट्टानों की चोटी पर से ये मुझे दिखाई पड़ते हैं, पहाड़ियों पर से मैं उनको देखता हूँ। वे ऐसी जाति है जो अकेली बसी रहेगी और अन्य जातियों से अलग गिनी जाएगी। गिनती 23 अध्याय उसके 9 वचन में ऐसा लिखा है। तो प्यारे अजीजों, शराब की जगह उनकी, उनको क्या मिल गई? आशीष मिल रही है। शराब की जगह क्या मिल गई उनको? आशीष मिल रही है। निश्चय कोई मंत्र याकूब पर नहीं चल सकता और इज़राइल पर भाभी कहना कोई अर्थ नहीं रखता, परंतु याकूब और इज़राइल के विषय में अब ये कहा जाएगा कि ईश्वर ने क्या ही विचित्र काम किया है। सुन, वह दल सिंगनी की नाई उठेगा और सिंह की नाई खड़ा होगा।
वह जब तक अहेर को ना खा ले और मारे हुए के लहू को ना पी ले तब तक ना लेटेगा। गिनती तेईस का तेईस और चौबीस। इजरायली लोग जब तक अलग अलगताई में रहे, उनके अंदर शक्ति थी और उन्होंने अपने खिलाफ उठे हुए दुश्मनों को चूर चूर कर दिया, क्योंकि परमेश्वर उनके बीच में वास करता था। उनके बीच रहने वाले परमेश्वर का डर अन्य जातियों तक छाया हुआ था। मालूम है इजरायलियों से अन्य जाति लोग कितना क्या करते थे, डरते थे। तो प्यारे भाइयों बहनों, आज इस बात को ध्यान से सुनिएगा, हमारी आराधना में भी क्या आना है, अलगताई आनी। लेकिन जब तक उन्होंने अलगताई को छोड़ दिया तो वह बहुत कमज़ोर और दयनीय स्थिति में पहुँच गए। इजरायलियों ने क्या कर दिया, अलगताई को क्या कर दिया, छोड़ दिया। और एक दिन क्या हो गया, इतनी दयनीय परिस्थिति में पहुँच गए थे। एफ्रेम देश देश के लोगों से मिला जुला रहता है। एफ्रेम ऐसी चपाती ठहरा है जो उल्टी ना गई हो, उल्टी ना गई हो। परदेसियों ने उसका बल तोड़ डाला, परंतु वह इसे नहीं जानता। उसके सिर में कहीं कहीं पक्के बाल है, परंतु वह इसे भी नहीं जानता। होशे सात का आठ और नौ में ऐसा लिखा है। तो प्यारे जीजो भाइयों, इस बात को अपने ध्यान से सुनना है। इजरायलियों के बीच आया हुआ सबसे बड़ा पाप था, उन्होंने अलगताई को छोड़ दिया। इस कारण उन्होंने अपना राज्य और अपना बल भी खो दिया। परमेश्वर की कलीसिया इस पृथ्वी पर विरोधी मसीह के सात साल के राज्य के बाद मसीह के साथ हजार साल तक और नई पृथ्वी में युगानुयुग राज्य करेगी। इस समय कलीसिया को आराधना में अपनी अलगताई के उपदेश को मजबूती से पालना करना जरूरी है। चाहे जो मर्जी कुछ हो जाए, आराधना में अलगताई आना बहुत जरूरी है। अविश्वासियों के साथ आसमान जुए में ना जुतो, क्योंकि धार्मिकता और अधर्म का क्या मेल जोल, जहाँ ज्योति और अंधकार की क्या संगति, और मसीह का बलियाल के साथ क्या लगाव, जब विश्वासी के साथ अविश्वासी का क्या नाता, और मूर्तों के संग परमेश्वर के मंदिर का क्या संबंध। क्योंकि हम तो जीवते परमेश्वर के मंदिर है, जैसा परमेश्वर ने कहा है कि मैं उनमें बसूंगा और उनमें चला फिरा करूंगा और मैं उनका परमेश्वर होऊँगा और वह मेरे लोग होंगे। इसलिए प्रभु कहता है कि उनके बीच में से निकलो और अलग रहो, और अशुद्ध वस्तुओं को ना छुओ, तो मैं तुम्हें ग्रहण करूँगा और तुम्हारा पिता होऊँगा और तुम मेरे बेटे और बेटियाँ होंगे। वह सर्वशक्तिमान प्रभु परमेश्वर का वचन है। दूसरा कुरिन्थियों छह अध्याय चौदह से अठारह तक। तो प्यारे अजीजों, जब कलीसिया के लोग अलगताई में आराधना करेंगे तब परमेश्वर की महिमा कलीसिया में प्रकट होगी। इसे देखकर पूरे उपदेश का पालन ना करते हुए दूर से अनुगमन करने वाले लोग भी यीशु के नज़दीक आएँगे और कलीसिया में शामिल हो जाएँगे। इस इस दुनिया में जितनी भी शक्तियाँ हैं उनमें सबसे शक्तिशाली यीशु मसीह की कलीसिया है। पहली सदी के लोग जगत को उल्टा पुल्टा करते थे। प्रेरितों के काम सत्रह का सोलह में रोमी साम्राज्य भी परमेश्वर की कलीसिया को अपने वश में नहीं कर सका। आपने ध्यान दिया होगा अगर प्रेरितों के काम में पढ़ा होगा तो उस समय कलीसिया के पास धन दौलत, अपना मकान, इज्जत आदि नहीं थी, बल्कि परमेश्वर के लोग परदेसी और यात्री बनकर चलते फिरते थे। कितने लोग भूख से मर गए, कितने लोग जंगलों में चलते चलते जंगली जानवरों का शिकार बन गए, गुफाओं में आराधना करते रहे, पथराव किए गए, आग से जलाए गए और आरे से चीरे गए, फिर भी वे लोग शक्ति से आगे बढ़ते गए। इब्रानियाँ ग्यारह का तैंतीस से अट्ठतीस तक हम पढ़ेंगे तो हमें ऐसा मिलता है, ये कौन है जिसकी शोभा भोर के तुल्य है, जो सुंदरता में चंद्रमा और निर्मलता में सूर्य और पताका फहराती हुई सेना के तुल्य भयंकर दिखाई पड़ती है। श्रेष्ठ गीत छह का दस में परमेश्वर की कलीसिया पताका फहराती हुई भयंकर सेना है। कितना ऊँचा पदवी हमें परमेश्वर सौंपता है। आपने देखोगे प्यारे अजीजों, फौज में लड़ाई लड़ने वाली बटालियन के दुश्मन से लड़ाई जीत, जीतने पर उनको आदर देने के लिए एक झंडा दिया जाता है। लड़ाई में मिले हुए ऐसे झंडों को बटालियन मुख्य स्थान पर लगाती है। जब कोई उस बटालियन के पास आता है तो उनके झंडों को देखकर कहने लगता है कि ये बटालियन मामूली नहीं है, बल्कि बहुत लड़ाई जीती हुई है। अगर आप फौज, फौजी व्यक्ति से पूछेंगे तो वो आपको बताएगा इसके विषय में। तो प्यारे अजीजों, आपने देखना इसी प्रकार यीशु मसीह की कलीसिया आत्मिक लड़ाई लड़ने वाली स्वर्गीय फौज है। यीशु मसीह ने सलीब पर लटके हुए शैतान को खुल्लम खुल्ला तमाशा बनाया और विजय का झंडा फहराया। हमें भी शैतान की शक्तियों के हर किलों को तोड़कर जय जय पर जय पाते हुए हर लड़ाई को जीतना है। उसके लिए सिर्फ एक ही मार्ग है कि हम आत्मा और सच्चाई से परमेश्वर की सही आराधना करें। तभी परमेश्वर की उपस्थिति हमारे बीच में रहेगी और हम शैतान की शक्तियों को हराकर जय पर जय पाते हुए आगे बढ़ सकेंगे। इसलिए मैं आपसे बेनती करता हूँ कि जब प्रभु के दूसरे आगमन का समय निकट है और चारों तरफ सताने वाले लोग खड़े हैं, अंधेरे का बादल छाया हुआ है और शैतान अपनी सारी युक्तियाँ कलीसिया के खिलाफ प्रयोग कर रहा है, तो इस समय हम वचन के अनुसार ही आराधना आत्मा और सच्चाई से करते हुए आत्मा में शक्तियाँ, शक्ति पाए और दुष्टता की आत्मिक सेनाओं को हराते लोगों को शैतान के कब्जे से छुड़ाकर परमेश्वर के राज्य में प्रवेश करवाए। समझ आ रहा है आपको प्यारे भाइयों? अगर शैतान हमें दुनिया और स्वर्गदूतों के सामने तमाशा भी बना दे, या बुरी तरह बेइज्जत भी करे, या सब कुछ नष्ट हो जाए, तो भी हम पीछे ना हटे, बल्कि शैतान की शक्तियों को हराते हुए आगे बढ़ते जाए और परमेश्वर ने हमें जो जिम्मेवारी सौंपी है उसे पूरी वफादारी के साथ निभाए। इसके लिए एक ही मार्ग है, सही आराधना करना। तो प्यारे भाइयों, इस वचन के द्वारा आपको प्रभु बहुत आशीष दे और आप मेरे लिए भी प्रार्थना करें, मैं भी आपके लिए प्रार्थना करता रहूँगा। सबको जय मसीह की।